अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हीना फरीदी और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel HEENA HEALTH। क्या आप भी बहुत साल से ट्राई कर रहे हैं प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए? डॉक्टर्स के क्लिनिक के धक्के खा के थक चुके हैं या महंगे महंगे ट्रीटमेंट लेके अब तक कोई रिजल्ट नहीं मिल पा रहा है, तो आप बिल्कुल सही जगह पे आए हैं, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसी टेस्टिमनी शेयर करूंगी जहां पे डॉक्टर ने हाथ खड़े कर दिए थे और मना कर दिया था कि आपको नेचुरल बच्चा कभी नहीं हो सकता, लेकिन उस पेशेंट ने सिर्फ एक महीने में प्रेगनेंसी कंसीव की एंड लकीली ट्विंस प्रेगनेंसी उनको कंसीव हुई और ट्विंस बच्चे उनको डिलीवर हुए हैं। कितनी बड़ी मोटिवेशनल स्टोरी है ये, आप सभी के लिए मोटिवेशनल स्टोरी है जिन्होंने उम्मीद छोड़ दी है कि हमें कभी प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो सकती। प्लस मैंने उनको क्या ट्रिक्स शेयर की थी, होममेड क्या ट्रिक्स शेयर की थी, उसके बारे में भी आज मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाली हूँ। उन सारे ट्रिक्स को फॉलो करके आप भी नेचुरल कंसीव कर सकते हैं, वो भी एक महीने के अंदर। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि HEENA HEALTH से अब तक 6 लाख से ऊपर महिलाओं ने नेचुरल प्रेगनेंसी कंसीव की है, जिसकी टेस्टिमनीज हमारे YouTube channel पे, कम्युनिटी पोस्ट पे और इंस्टाग्राम पे डेली आती है। तो जल्दी से हमारा चैनल को subscribe कर लीजिए ताकि आप लोगों के लिए रोज़ इंटरेस्टिंग टेस्टिमनी आती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं without wasting any time. Video पसंद आता है तो Like करिए और आगे share भी ज़रूर करिए। हमारी ये पेशेंट का नाम है वर्षा जैन, जो मध्य प्रदेश सागर की रहने वाली है। इनकी उम्र 37 है, 4 साल शादी को हो गए थे। प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा थी जिसकी वजह से 4 साल में इन्होंने एक बार भी प्रेगनेंसी कंसीव नहीं की। हाई थायराइड, हाई प्रोलैक्टिन का प्रॉब्लम था, दोनों ट्यूब्स फुल्ली ब्लॉक थी, लो एमएच की दिक्कत थी 0.17, काफ़ी लो एमएच था, ओवरी में सिस्ट बन जाता था, अंडे बन के फूटते नहीं थे। ये सारी प्रॉब्लम्स लेके इन्होंने 4 साल में काफ़ी डॉक्टर्स को कंसल्ट किया, काफ़ी ट्रीटमेंट भी लिया, लेकिन ट्रीटमेंट से कोई फ़ायदा नहीं हुआ। आखिरकार डॉक्टर ने इनको IVF डोनर एग की सलाह दी, यानी कि दूसरी औरत के अंडे से IVF करवाने की सलाह दी। लेकिन वर्षा को नेचुरल प्रेगनेंसी कंसीव करनी थी और नेचुरल कंसीव करना उनके लिए और डॉक्टर के लिए संभव नहीं हो पा रहा था, इसीलिए डॉक्टर ने IVF का रिकमेंडेशन दिया। वर्षा हमारा चैनल देखती थी यूट्यूब पे, काफ़ी टेस्टिमनी देख के इंस्पायर भी हुई और इन्होंने 2023 में हमें कंसल्ट किया। कंसल्टेशन के दौरान इनकी रिपोर्ट्स हमने चेक की। मैं आपके लिए इनकी रिपोर्ट्स स्क्रीन पे लगा रही हूँ, आप इनकी रिपोर्ट्स भी देख सकते हैं, जिसके अंदर क्लियरली इनका एएमएच वैल्यू आपको दिख रहा है, इनकी दोनों ट्यूब्स ब्लॉक है, इसकी भी रिपोर्ट मैं लगा रही हूँ ताकि आपके सामने प्रूफ भी शेयर हो जाए कि ये टेस्टिमनी रियल टेस्टिमनी है। क्योंकि बहुत से लोग नीचे comment करते हैं कि टेस्टिमनी तो कोई भी डाल देता है, ये रियल टेस्टिमनी नहीं है। लेकिन आप हमेशा ध्यान रखिए, HEENA HEALTH की जितनी भी टेस्टिमनी आती है वो विथ प्रूफ के साथ आती है, इसलिए इस वीडियो में मैं आपको प्रूफ भी शेयर कर रही हूँ।
वर्षा जैन को हमने ट्रीटमेंट दिया, आगे मैं शेयर करूंगी मैंने क्या इनको होम रेमेडीज़ दी थी और क्या ट्रिक्स शेयर किए थे, जिससे वन मंथ के अंदर ही इनको प्रेगनेंसी कंसीव हो गई। थर्टी सेवन की उम्र में लकीली ट्विंस प्रेगनेंसी इनको कंसीव हुई। नाइन मंथ की जर्नी बिल्कुल आसानी से चली गई। नौ महीने बाद एक लड़का और एक लड़की इनको हुआ है। काफ़ी खुश है पेशेंट, क्योंकि जहाँ पे उम्मीद इन्होंने छोड़ दी थी, जब कोई डॉक्टर आपको बोलता है कि आप कभी माँ नहीं बन सकते, आपको डोनर एग लेना पड़ेगा, IVF कराना पड़ेगा, तो वो कंडीशन, वो सिचुएशन एक महिला के लिए बहुत ही टफ और डिफिकल्ट होती है। आप में से भी बहुत से ऐसे लोग होंगे जिनको डॉक्टर ने मना कर दिया कि आपको कंसीव नहीं होगा, तो ये सिचुएशन आप लोग बहुत अच्छे से फील कर सकते हो कि आपके ऊपर क्या गुजरी थी उस टाइम पे। तो मैं जानती हूँ कि वर्षा जैन बहुत तकलीफ में हमारे पास आई थी। हमने इनको टू मंथ का ट्रीटमेंट रिकमेंड किया था, बट लकीली ओनली वन मंथ के ट्रीटमेंट में ही इनको प्रेगनेंसी कंसीव हो गई। ऐसे बहुत कम पेशेंट होते हैं जिनकी दोनों ट्यूब ब्लॉक होती है और वो वन मंथ के अंदर ही कंसीव कर जाते हैं, क्योंकि ट्यूब ब्लॉकेज का जो ट्रीटमेंट होता है उसमें थोड़ा समय लगता है ट्यूब खुलने में, लेकिन लकीली वर्षा ने एक महीने के ट्रीटमेंट में ही प्रेगनेंसी कंसीव कर ली। आइए अब मैं आपको बताती हूँ कि वर्षा को हमने क्या ट्रीटमेंट दिया, क्या ऐसी होम रेमेडीज़ दी जिसको फॉलो करके आप भी वन मंथ के अंदर ही प्रेगनेंसी कंसीव कर सकते हैं। सबसे पहले वर्षा को हमने मॉर्निंग में दालचीनी का यानी सिनेमन टी दी। सिनेमन टी कैसे बनाना है, एक कप नॉर्मल पानी लेना है, उसको बॉइलिंग पे रखना है। एक दालचीनी की लकड़ी आप उसमें डाल सकते हैं या तो हाफ टी स्पून दालचीनी भी आप ऐड कर सकते हैं। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है, फाइव मिनट के लिए बॉईल करना है, छान के आपको ले लेना है मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक। अगर आपकी बॉडी में हीट ज़्यादा है तो आप दालचीनी की क्वांटिटी थोड़ी कम ले सकते हैं या फिर ये होम रेमेडी को स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि दालचीनी से बॉडी में थोड़ा सा हीट इंक्रीज होता है। अब इनकी हीट को मैनेज करने के लिए हमने इनको इवनिंग में फैनल टी दी थी, यानी सौंफ की चाय दी थी। सौंफ की चाय बनाना भी बहुत ईजी है। वन टीस्पून यानी एक चम्मच आपको सौंफ को एक कप पानी के अंदर सुबह में भिगा के रख देना है। शाम के टाइम पे आपको इसको थोड़ा बॉईल कर लेना है, लुकवार्म पीना है छान के शाम के टाइम पे एज अ टी। इससे आपकी हीट मैनेज होती है। अगर आपको हीट का प्रॉब्लम है तो वर्षा जैन को बहुत ज़्यादा हीट का प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन हमने दालचीनी दी थी, इसीलिए हमने इनको फैनल टी भी साथ में दी थी ताकि बॉडी में हीट क्रिएट ना हो। सेकेंड थिंग हमने इनको दी थी black raisin water. Black raisin water वैसे हम आपको एम्प्टी स्टमक रिकमेंड करते लेने के लिए, लेकिन क्योंकि दालचीनी वाटर ये ऑलरेडी एम्प्टी स्टमक ले रहे थे इसलिए हमने इनका black raisin water after lunch कर दिया था। Black raisin water भी बहुत इजी है। आपको बीस काली किशमिश लेनी है, बीज वाली। बीस काली किशमिश को एक कप पानी में या एक गिलास पानी में भिगो के रखना है ओवरनाइट और आपको पी लेना है दूसरे दिन। अगर मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक कोई होम रेमेडी नहीं है तो मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक ही ले लीजिए, और अगर एम्प्टी स्टमक कोई होम रेमेडी आप फॉलो कर रहे हैं जैसे दालचीनी, तो आप इसको लंच के बाद में ले सकते हैं छान के।
ठीक है, अगर आपको रेजिन पसंद है तो आप रेजिन भी खा सकते हो, बीज निकाल के, फेंकना नहीं है आपको। नहीं पसंद है तो आप हटा सकते हो। तीसरी ट्रिक थी इनकी वीट ग्रास। वीट ग्रास हमने इनको दिया था। वीट ग्रास आप जब भी यूज़ करते हैं कोशिश करिएगा कि ऑर्गेनिक यूज़ करने की, क्योंकि मिलावट वाला यूज़ करेंगे तो उसके साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। वीट ग्रास कैसे यूज़ करना है, अगर आप कोई स्मूदी यूज़ कर रहे हैं ब्रेकफास्ट के बाद में, तो उस स्मूदी के अंदर आप हाफ टी स्पून या 1 टीस्पून वीट ग्रास ऐड करके ले सकते हैं। दिन में सिर्फ एक ही बार लेना होता है पूरे महीने के लिए। जितनी भी मैं होम रेमेडी आपको बता रही हूँ वो आपको पूरे महीने के लिए ही लेनी होती है। वीट ग्रास अगर आप स्मूदी में नहीं लेना चाहते तो पानी में मिक्स करके भी आप ले सकते हैं। ब्रेकफास्ट के बाद अच्छा टाइम होता है उसको लेने का, तो आप वीट ग्रास इस तरीके से ले सकते हैं पूरे महीने के लिए, दिन में सिर्फ एक ही बार लेना है। नेक्स्ट ट्रिक थी ओवुलेशन बूस्टर। ओवुलेशन बूस्टर इसलिए दिया था ताकि ओवुलेशन टाइम टू टाइम हो सके। ओवुलेशन बूस्टर आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगा। लेना कैसे है, 1 टीस्पून 1 कप वाटर के अंदर मिक्स करके ब्रेकफास्ट के बाद और एक रात को डिनर के बाद लेना होता है। नॉर्मल वाटर के अंदर आपको लेना है। इसके साथ में हमने इनको Castor oil मसाज और पैक दोनों दिया था ताकि ट्यूब्स खुल सके। Castor oil मसाज और पैक दोनों यूज़ करने का बेस्ट तरीका है, आपके पीरियड फिनिश होने के बाद 1 वीक तक लगातार आपको करके छोड़ देना होता है। पूरे महीने आपको नहीं करना है, पीरियड से फ्रेश होने के बाद 1 वीक तक लगातार करके आपको छोड़ देना है। मॉर्निंग का टाइम बेस्ट होता है, आप मसाज करके उसके तुरंत बाद भी पैक यूज़ कर सकते हैं। Fertility massage और Castor oil पैक कैसे यूज़ करना है इसके ऊपर हमारा चैनल पे ऑलरेडी वीडियो अपलोडेड है। इसके लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से जाके भी इसका फुल डिटेल वीडियो देख सकते हैं। लास्ट ट्रिक थी Putrajeevak और shivling beej। Putrajeevak और shivling beej आपको कोई भी पतंजलि के स्टोर पे या आयुर्वेदिक स्टोर पे इजीली अवेलेबल हो जाएगी। लेकिन अगर आपको बनाने का तामझाम नहीं करना है तो आप लोग रेडीमेड नारी जीव शक्ति यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि नारी जीव शक्ति के अंदर Putrajeevak और शिवलिंगी के बीज के साथ में और भी 20 तरह के हर्ब्स होते हैं जो आपके यूट्रस को सपोर्ट करते हैं, मिसकैरेज होने नहीं देते हैं। तो अगर आप Putrajeevak और shivling beej को ऐसे ही यूज़ करना चाहते हैं तो कोई भी स्टोर से आप खरीद के दोनों का पाउडर बनाना है आपको। हाफ हाफ टी स्पून एक कप पानी के अंदर मिक्स करके ब्रेकफास्ट के बाद और एक रात को डिनर के बाद ले लेना है नॉर्मल पानी के अंदर। अगर आप Putrajeevak और shivling beej को ला के साफ करके उसका पाउडर बना के नहीं यूज़ करना चाहते, इतना टाइम नहीं है आपके पास, तो रेडीमेड नारी जीव शक्ति यूज़ कर लीजिए। वर्षा जैन को भी हमने नारी जीव शक्ति ही दिया था क्योंकि उनके पास इतना टाइम नहीं था, ये ऑलरेडी वर्किंग लेडी थी, तो इसके लिए हमने इनको नारी जीव शक्ति दिया था। 1 टीस्पून एक कप पानी के अंदर मिक्स करके एक ब्रेकफास्ट और एक डिनर के बाद लेना होता है नॉर्मल पानी के अंदर। नारी जीव शक्ति भी आपको हमारे वेबसाइट पे मिल जाएगी, नंबर मैं ऊपर दे रही हूँ आपको, यहाँ से भी आप डायरेक्टली व्हाट्सअप करके ऑर्डर कर सकते हैं। तो ये सारे प्रोडक्ट्स थे जो इन्होंने यूज़ किए। इसके साथ में एक अच्छा लाइफस्टाइल इन्होंने फॉलो किया, खाने पीने पे ध्यान दिया, प्रोटीन रिच फूड आइटम्स खाया, योगासन में कपालभाति, चक्की चलासन, अनुलोम विनुलोम, बटरफ्लाई पोज, ये सारे आसन इन्होंने किए थे। वन मंथ के अंदर ही इनको रिजल्ट मिल गया। अगर आप भी चाहते हैं कि आपको भी वन मंथ के अंदर रिजल्ट मिले तो ये सारे ट्रिक्स आप भी फॉलो करिए फुल ईमानदारी के साथ हंड्रेड परसेंट दे के, क्योंकि जब आप हंड्रेड परसेंट देते हैं तो रिजल्ट भी आने के हंड्रेड परसेंट चांसेस होते हैं। आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप भी बहुत साल से इनफर्टिलिटी फेस करें तो इन ट्रिक्स को ज़रूर फॉलो करिए। और अगर आपकी एज ज़्यादा हो गई है, केस काफ़ी क्रिटिकल है आपका, तो आप लोग मुझसे डायरेक्टली कंसल्ट भी कर सकते हैं। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही अपॉइंटमेंट की सुविधा अवेलेबल है। Nine three two six double four three double zero one इस नंबर पे आप कॉल या व्हाट्सअप करके अपॉइंटमेंट की जानकारी ले सकते हैं। इंडिया, आउट ऑफ इंडिया आप सारी जगह से अपॉइंटमेंट ईजीली ले सकते हैं। W W W dot HeenaHealth dot in इस वेबसाइट पे जाके आप हमारे प्रोडक्ट्स भी देख सकते हैं और आपको हमारे बारे में और जानने का मौका मिलेगा। मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में अनदर न्यू टॉपिक के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।